प्यारे बच्चों, आज का जो ये महत्वपूर्ण टॉपिक आपके सामने है वह है नाउन का Gender, जिसको हम दो पार्ट में पढ़ाएंगे, पार्ट फर्स्ट और पार्ट सेकंड। छोटा छोटा रहेगा, आराम रहेगा समझने में आपको। नाउन का Gender, जैसा कि आप जानते हैं, Gender का मतलब होता है लिंग। क्या होता है? लिंग। Gender का मतलब होता है लिंग। अब English में जो लिंग होते हैं वो चार होते हैं। कौन कौन होते हैं? पहला जो होता है वो है मैस्कुलिन Gender, दूसरा जो होता है वो फेमिनिन Gender, तीसरा जो होता है वो कॉमन Gender, और चौथा जो होता है वो न्यूटर Gender. कितने होते हैं? चार होते हैं, चार होते हैं। पहला क्या है? मैस्कुलिन Gender, दूसरा क्या है? फेमिनिन Gender, तीसरा कॉमन Gender, चौथा न्यूटर Gender. अब मैस्कुलिन Gender में पुरुष जाति का बोध होता है। किस जाति का बोध होता है? पुरुष जाति का बोध होता है, मेल। मेल पुरुष जाति का बोध होता है, M A L E male, पुरुष जाति का बोध कराने वाले मैस्कुलिन Gender के अंतर्गत रखे जाते हैं। आगे बात समझ में? मेल। फेमिनिन Gender में स्त्री जाति का बोध कराने वाले, इसको फीमेल कहते हैं। स्त्री जाति का बोध कराने वाले को फेमिनिन Gender में रखा जाता है, जिसको हम स्त्रीलिंग कहते हैं। तीसरा, कॉमन Gender में पुरुष और महिला, पुरुष और स्त्री दोनों का बोध कराने वालों को हम कॉमन Gender में रखते हैं, जिनको हम उभयलिंग कहते हैं। क्या कहते हैं? उभयलिंग। और चौथा जो है न्यूटर Gender में non living things, lifeless things, निर्जीव वस्तुओं को रखा जाता है, इसलिए इसको नपुंसक लिंग कहा जाता है। कौन सा लिंग? नपुंसक लिंग। ध्यान दीजिएगा। इस प्रकार Gender कितने हैं? चार हैं। मैस्कुलिन Gender जो पुरुष जाति का बोध कराता है, फेमिनिन Gender जो स्त्री जाति का बोध कराता है, कॉमन Gender जो स्त्री और पुरुष दोनों का बोध कराता है, और न्यूट्रल Gender जो निर्जीव वस्तुओं का बोध कराता है, निर्जीव चीजों का बोध कराता है, उसको हम न्यूट्रल Gender कहते हैं। जैसे देखिए हॉर्स, हॉर्स क्या है? घोड़ा। ये घोड़ा क्या है? मेल है। क्या है? मेल है। ये मैस्कुलिन Gender हो गया। Mare, M A R E mare, ये हो गया घोड़ी, ये हो गया फीमेल, फेमिनिन Gender हो गया। अब देखिए आ गया, मान लीजिए लिख दिया गया फ्रेंड, फ्रेंड, तो ये आपका कौन सा Gender हो गया? कॉमन Gender हो गया, क्योंकि पुरुष और महिला दोनों का बोध कराता है फ्रेंड। डॉक्टर है, टीचर है, ये सब कॉमन Gender के अंतर्गत रखे जाते हैं। न्यूट्रल Gender में क्या है? न्यूट्रल Gender में जैसे आप निर्जीव चीजें जैसे पेन है, बुक है, पेंसिल है, डेस्क है, बेंच है, जो भी नॉन लिविंग थिंग्स हैं वो सब न्यूट्रल Gender के अंतर्गत रखी जाती हैं। आगे बात समझ में। तो अब देखते हैं कि पार्ट फर्स्ट में हमें क्या पढ़ना, सबसे महत्वपूर्ण चीज। बाकी मैस्कुलिन से फेमिनिन कैसे बनता है, कौन-कौन शब्द मैस्कुलिन से फेमिनिन होते हैं, इसको हम अगले पार्ट में बताएंगे, लेकिन पहले इसको जानना बहुत जरूरी है। देख लीजिए, बहुत इंपॉर्टेंट है। एसएससी के बच्चों के लिए उतना इंपॉर्टेंट तो नहीं है क्योंकि एसएससी में सब नहीं आता, लेकिन टेट और सुपर टेट के लिए ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है। Gender टॉपिक बहुत ज़्यादा ही इंपॉर्टेंट, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसलिए बहुत ध्यान से लोग पढ़ें, ध्यान दीजिए। देखिए लिखा है some points must be read carefully, R E A D read नहीं है, रेड पढ़ा जाएगा यहां पर। Some points must be read, passive voice में लिखा है some points must be read carefully, read, कुछ बिंदुओं को बहुत ध्यान पूर्वक पढ़े जाने चाहिए, अवश्य पढ़े जाने चाहिए। जैसे क्या चीज देखना है, एक चीज आपको ध्यान देना है, जितने भी मटेरियल नाउन होते हैं, मटेरियल नाउन ध्यान दीजिए, मटेरियल नाउन, मटेरियल नाउन पदार्थवाचक संज्ञा जिससे दूसरी वस्तुएं बनती हैं, गोल्ड, सिल्वर, कॉपर, वुड, ये सब क्या है, ये सब क्या है, स्टोन, सैंड, ये सब क्या है, मटेरियल नाउन। मटेरियल नाउन को हमेशा न्यूटर Gender में रखा जाता है। अगर उसका Gender पूछा जाए कि गोल्ड कौन सा Gender है, तो आप रखेंगे ये न्यूटर Gender में रखा जाता है। आगे बात समझ में। फिर दूसरा है एब्स्ट्रैक्ट नाउन, भाववाचक संज्ञा। भाववाचक संज्ञा ऐसी संज्ञा जिससे गुण दशा का बोध होता है, गुण दशा का बोध। एब्स्ट्रैक्ट नाउन, एब्स्ट्रैक्ट नाउन को भी न्यूटर Gender में रखा जाता है। किसमें रखा जाता है? न्यूटर Gender में। जैसे ब्रेवरी, ऑनेस्टी, कावर्डिस, ये सब क्या है? ये सब हमेशा न्यूटर Gender में रखे जाएंगे, एब्स्ट्रैक्ट नाउन जितने भी होंगे, ध्यान दीजिएगा। कलेक्टिव नाउन, समूहवाचक संज्ञा, समूहवाचक संज्ञा को भी हम न्यूटर Gender में रखेंगे, हमेशा न्यूटर Gender में रखेंगे। इस बात का हमेशा ध्यान रखिएगा। भले वे सजीव वस्तुओं, सजीव, सजीव के समूह होते हैं, सजीव वस्तुओं के समूह होते हैं, सजीव के समूह होते हैं, जैसे आर्मी, जैसे जूरी, जैसे कमेटी, जैसे फैमिली, जैसे क्लास, ये सब क्या है? ये सब सजीव हैं, सजीव का समूह होता है, लेकिन फिर भी रखेंगे किसमें? हम न्यूट्रल Gender में रखते हैं। इस प्रकार मटेरियल नाउन जितने भी हैं, जितने भी एब्स्ट्रैक्ट नाउन हैं, जितने भी कलेक्टिव नाउन हैं, इनको हम न्यूट्रल Gender में रखेंगे। इस बात का हमेशा ध्यान रखना है। नंबर दो, देखिए, जितने भी young children, baby, child, infant, infant माने शिशु, इनको भी हम न्यूट्रल Gender में रखते हैं। किसमें रखते हैं? न्यूट्रल Gender में। और लोअर एनिमल्स, छोटे छोटे जीव जंतु, कीट पतंगे, इन सबको न्यूट्रल Gender में रखा जाता है। इनको हमेशा न्यूट्रल Gender में रखा जाता है। इस बात का हमेशा ध्यान रखना है। आगे बात समझ में, अगला बिंदु क्या है? जब किसी न्यूटर Gender को, नपुंसक लिंग को, न्यूटर Gender को पर्सनिफाइड किया जाता है, अर्थात as having life, personified means मानवीकरण किया जाता है, तो मेल या फीमेल, मैस्कुलिन या फेमिनिन हो सकते हैं, मैस्कुलिन या फेमिनिन हो सकते हैं, वो मैस्कुलिन या फेमिनिन हो सकते हैं, उसकी शर्तें हैं, उसके कंडीशन है, किस कंडीशन में मेल होंगे और किस कंडीशन में फीमेल होंगे, उसकी कुछ शर्तें हैं। देखिए पहला शर्त क्या है? पहला शर्त यह है, ऐसे नाउन्स जो शक्ति, हिंसा, दृढ़ता, ऊर्जा के प्रतीक होते हैं, ऊर्जा का बोध कराते हैं, ऐसे नाउन जिससे पता चले शक्ति, हिंसा, दृढ़ता, ऊर्जा का पता चले, तो समझ जाइए उनको हमेशा हम मैस्कुलिन Gender में रखेंगे, वो हमेशा पुल्लिंग होंगे, वे हमेशा मैस्कुलिन Gender होंगे। ऐसे नाउन जो शक्ति, हिंसा और दृढ़ता, ऊर्जा का बोध कराएँगे, वो नाउन कौन कौन से हैं? देखिए, द सन, सूरज, द सन, डेथ, मौत, time, winter, summer, ocean, thunder, love, war और वाइन इत्यादि। सूरज, मौत, समय, ठंडी या जाड़ा, ग्रीष्म या गर्मी, महासागर, थंडर, चमक गरज, प्रेम, युद्ध और शराब। इन सब, ये सब शब्द कैसे हैं? जो शक्ति, हिंसा, दृढ़ता, ऊर्जा के प्रतीक हैं। इसलिए इनको हमेशा हम मैस्कुलिन Gender में रखेंगे, याद रखना है, भूलिएगा नहीं।
आगे बात समझ में? नेक्स्ट देखिए, सौंदर्य, दूसरा देखिए सौंदर्य, कोमलता, कमनीयता, सौम्यता का बोध कराने वाले, सौम्यता के जो प्रतीक हैं, कमनीयता के जो प्रतीक हैं, कोमलता के जो प्रतीक हैं, सौंदर्य के जो प्रतीक हैं, जो बोध कराते हैं, उनको हमेशा हमेशा फेमिनिन Gender में रखा जाता है। किसमें रखा जाता है? फेमिनिन Gender में। जैसे, जैसे देखिए the moon कोमलता सौंदर्य का प्रतीक है, ठंडापन, the moon. The earth पृथ्वी माता हमारी, the earth hope Asha, piece Shanti, humility विनम्रता, चैरिटी दान, रिवर नदी, ट्रुथ सच्चाई, जस्टिस न्याय। जितने हैं आपके जो सौंदर्य, कोमलता, कमनीयता, सौम्यता के प्रतीक हैं, सौम्यता का बोध कराते हैं, उनको हमेशा हम फेमिनिन Gender में रखते हैं। किसमें रखते हैं? फेमिनिन Gender, भूलिएगा नहीं, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। इसके अलावा ship, ship, S H I P, ship और कंट्री, जो भी कंट्री है, टी आर वाई, इनको भी हम शिप और कंट्री दोनों को हम फेमिनिन Gender में रखते हैं। किसमें रखते हैं? शिप और कंट्री को हम किसमें रखते हैं? फेमिनिन Gender में रखते हैं। इनका जो लिंग होता है वो फेमिनिन Gender के अंतर्गत रखा जाता है, फेमिनिन Gender का बोध कराते हैं। जैसे India is proud of her scientist, India is proud of her teachers, India is proud of her doctors. इस तरह हर लगा हुआ है, हर लगा हुआ है। इंडिया को क्या माना गया है? कंट्री को हमेशा फेमिनिन Gender से संबोधित किया जाता है। आगे बात समझ में, आगे बात समझ में। अब देखें, अब ये देखना है जितने भी, जैसे एक शब्द देखे सुने होंगे आप, एनीथिंग, नथिंग, एवरीथिंग, थिंग वाले हैं जितने, इन सबको हम न्यूटर Gender में रखते हैं। किसमें रखते हैं? न्यूटर Gender में। एवरीथिंग, नथिंग, एनीथिंग, इस किसमें रखते हैं? न्यूटर Gender में। लेकिन एवरीबडी, समबडी, नोबडी, एनीबडी आता है ना, ईच, एवरी, आइदर, नाइदर आता है ना, इन सबको हम कॉमन Gender में रखते हैं, कॉमन Gender में रखा जाता है।
आगे बात समझ में? तो ये आपके महत्वपूर्ण टॉपिक थे जो आपको बहुत ध्यान देना है, ध्यान से पढ़ना है, ध्यान देकर के इसको याद रखना है, ठीक है। अब नेक्स्ट वीडियो में हम पार्ट टू में Gender बताएंगे कौन किस में चेंज होता है। That's all, thank you.